ऐसे मिट्टी करवाएँगे, अब क्या करेंगे। चलो भाई दोस्तों, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था, बीच में वीडियो छोड़ गया, पत्नी कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स आ रही है, क्योंकि हम भी अभी लाइव जो है थोड़ा सा वो स्टार्टिंग कर रहे हैं, थोड़ा सीख रहे हैं, तो लाइव में थोड़ी प्रॉब्लम आ जाती है। पत्नी क्या समस्या, बीच में कल भी ऐसे ही वीडियो छोड़ गया था, आज फिर वीडियो एकदम से छोड़ गया, पत्नी क्या इशू है थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा एक बार। इसमें पेज पे कोई या तो कोई सेटिंग्स प्रॉब्लम है कि वीडियो एकदम बीच में कट जाता है, ठीक है। तो थोड़ा सा प्लीज़ दोबारा से लाइव आ जाए, थोड़ा टाइम आपका ख़राब हुआ, क्या करें, मैं भी परेशान हूँ इस चीज़ से, मैं भी इस चीज़ से परेशान क्योंकि दोबारा से फिर प्रॉब्लम आ गई। अभी देखता हूँ कितनी देर वीडियो चलता है, नहीं तो फिर इसको सॉर्ट आउट करके फिर आपको सॉल्यूशन करके दूंगा। उसके बाद फिर ढंग से क्लियर तरीके से वीडियो दोबारा फिर बना, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, वीडियो दोबारा चालू कर देंगे, ऐसा कोई इश्यू आया तो दोबारा फिर स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो आ, शायद अभी लोग आगे लाइव दोबारा से आ चुके हैं, जो बच्चे पढ़ रहे थे आगे दोबारा। हाँ भाई, किसी को प्रॉब्लम देखो भाई क्या करें, थोड़ा ये तो टेक्निकल है, तो आप समझते हैं, तो ऑफलाइन तो है नहीं कि चलो कोई बात नहीं है तो ऑनलाइन सिस्टम दोबारा का, फिर दोबारा से स्टार्ट करना पड़ता है। तो आप लोग पेज को छोड़ के मत जाया करो, आप पेज पे रहा करो। अगर ऐसा होगा तो दोबारा हम इसको लाइव चालू कर देंगे, अगर बीच में छोड़ भी गया पेज तो दोबारा वीडियो कट के दोबारा फिर चालू कर देंगे। बस रहेगा इतना से जो वीडियो है थोड़ा सा वो छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। तो आज थोड़ा सा आप चल लीजिए, सेटअप कर लीजिए। तो अभी मैं बात कर रहा था चार बटा दो बटा आठ, एक तो ये है, दूसरा मैंने लिया इधर चार भाग दो भाग आठ, क्योंकि इसमें और इसमें अंतर होता है। बच्चे क्या सोचते हैं कि ये और ये दोनों सेम है, तो मैं इन चीज़ों को थोड़ा सा बता रहा हूँ कि इसमें और इसमें अंतर दिन रात का है। यहाँ जो मीनिंग है वो मीनिंग ये है कि चार में आपको भाग लगाना है, चार में डिवाइड करना है दो बटा आठ का, यानी कि इसको आप ऐसे हल करेंगे, चार में दो एकम दो, दो चौक आठ, यानी कि एक बटा चार। मैं ये कह सकता हूँ कि चार में भाग लगाना है दो बटा आठ बोले तो एक बटा चार, ये हुआ इसका मतलब। तो इसका जो आंसर होगा, चार को जब भाग, जब इसमें भाग लगाऊंगा तो भाग का एक नियम होता है कि भाग को यदि आप गुणा में चेंज करते हैं तो संख्या को जस्ट रिवर्स कर दीजिए, मतलब चार बटा एक। वो ऐसा होता भी है, ऐसा क्यों होता है देखिए चीज़ समझ लीजिए आप, चार इसको बटा एक मान सकता हूँ, इसको भाग एक बटा चार मान सकता हूँ। अगर इसको मैं ऐसा बोलूँगा तो भाग में, भाग का मतलब होता है कि भाई इसके नीचे एक बटा चार, तो सीधी सी बात है कि ये चार ऊपर उछल के चले जाएगा, एक नीचे आ जाएगा, समझ रहे हैं ना। तो इस तरीके से इसका मतलब यही होता है कि जब भी आप इतना समझ लीजिए, जब भी कोई आपको भाग है यदि बीच में और उसको मल्टीप्लाई में चेंज करना है तो उसको उल्टा कर दीजिए आगे, जैसे इसमें इसका भाग लगा रहा हूँ तो इसको उल्टा करना, ना कि इसको करना है। तो ये चार बटा एक, इसका आंसर आया सोलह। अब इसमें देखते हैं इसमें क्या आएगा।
इसका मतलब है कि चार में दो का भाग लगाया तो कितना आया भैया? दो। फिर दो में भाग लगाऊँगा आठ का, यानी कि ये होगा दो बटा आठ, बोले तो एक बटा चार। तो मेरी बात समझ में आई कि दोनों में कितना अंतर हुआ, यहाँ सोलह आया और यहाँ एक बटा चार आया। क्योंकि कुछ बच्चे क्या है कि चीज़ें बड़े कंफ्यूज में जीते हैं कि साहब इसमें और इसमें सेम है। अगर गलती से आगे और भी होता, यहाँ थोड़ा सा और होता बटे में चार और यहाँ एक भाग और होता चार, है ना उसको फिर वही काम करते कि फिर आठ बटा चार को सॉल्व करते, उसका दो आता, दो में दो का भाग लगाते, फिर इसका सॉल्व करके इसमें चार में भाग लगाते। वो आगे मैं इस चीज़ को इस टाइप के क्वेश्चन अभी हल करवा दूँगा, अभी इस टाइप के मैं कर नहीं रहा हूँ, ठीक है। बस मैं डिफरेंट बताया कि आपको केवल डिफ्रेंशिएट करना है कि इसमें और इसमें अंतर होता है, पहली बात तो ये है। बस अभी यहाँ पर इतना समझना है कि इसमें और इसमें डिफरेंस होता है। चलिए अब इसको हल करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि साहब या तो बयालीस में इक्कीस का भाग लाओ, कितना बचेगा दो, फिर दो भाग दो भाग एक भाग पाँच, ऐसा करेंगे। फिर दो में दो का भाग लगाओ, कितना बचेगा एक, एक भाग एक भाग पाँच, एक में एक का भाग लगाओ एक भाग पाँच, आंसर आएगा एक बटा पाँच हैं, ठीक है। इसी तरीके से यदि ऐसा कोई लगातार किसी संख्या में एक बार भाग ही भाग हो और कुछ नहीं हो तो आप क्या करिए, बयालीस इसको भाग को कन्वर्ट कर दीजिए गुणा में, और जो संख्या आपकी आगे दी हुई है उसको जस्ट उल्टा लिख दीजिए। उल्टे का मतलब होता है अंश को हर में और हर को अंश में। अब आप इसमें सोचिए भाग 21 है तो इसके नीचे बटे में क्या होगा, एक माना जाएगा, तो इसको लिखूँगा मैं एक बटा इक्कीस, इसको गुणा में कन्वर्ट कर दूँगा, इसको बोलूँगा एक बटा दो, क्योंकि इसके नीचे भी एक ही माना जाएगा। इसको भी बोल दूँगा गुणा एक बटा एक, और ये कर दूँगा गुणा एक बटा पाँच। शायद समझ रहे हैं मेरी बात को आप, दिखाई भी दे रहा होगा प्रॉपर। अब आप यहाँ पर करेंगे सब इक्कीस दूनी बयालीस और दो से ये दो कट गया, बचा कितना हमारे पास एक बटा पाँच, ठीक है भाई। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को हल करने का जो तरीका है वो सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि आप लोग भाग को गुणा में कन्वर्ट कर दीजिए और उससे अगली वाली जो संख्या जिसका भाग इसको गुणा में कन्वर्ट करते समय उस संख्या को जस्ट आप उल्टा कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। अभी मैं आपसे अगला एक क्वेश्चन और पूछूँगा इस तरीके का, ताकि आप लोग उसका आंसर दे पाए, ठीक है। जैसे मैंने कहा 21 भाग सात भाग तीन भाग पाँच, मुझे आप इसका आंसर दे दीजिए फटाफट से, जो मैंने अभी चीज़ आपको समझाई है कि इसका आंसर किस तरीके से करेंगे। कि भाई मैंने क्या कहा था, मैंने बोला 21 भाग सात भाग तीन भाग पाँच, मैंने बोला सबसे बेस्ट तरीका 21 इस भाग को कन्वर्ट कर लीजिए गुणा में, गुणा इसको मैं नीचे एक मानूंगा, जब संख्या के नीचे कुछ नहीं तो एक मानूंगा, ठीक है। तो ये होगा सात बटा एक बोले तो ये हो जाएगा एक बटा सात। इसके नीचे भी एक मानूंगा तो ये हो जाएगा गुणा एक बटा तीन। इसके नीचे भी एक मानूंगा गुणा ये हो जाएगा एक बटा पाँच। अब ये वही कि सात तिया इक्कीस और तीन से तीन कट गया, आंसर आया एक बटा पाँच। समझ में आ रही बात भाई? अच्छे से समझ में आई होगी सर, मैं उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। फिर भी कोई प्रॉब्लम आए तो उसको कमेंट में डाल देना कि साहब ये प्रॉब्लम हमें आ रही है, मैं उसका सॉल्यूशन यथाउचित निकालूंगा, ठीक है, और आपको दोबारा फिर बताऊंगा। अब देखिए, अब मैंने कहा पंद्रह डिवाइड बाई चार बटा तीन डिवाइड बाई डिवाइड बाई सोलह बटा चार, इसका आंसर निकालना है मुझे। डिवाइड डिवाइड ही है। मैं आपको एक एक चीज़ बता रहा हूँ, अभी अभी पूरे बहुत सारे रूल अभी तो वैनिकुलम का है, बहुत सारा नियम है। अभी मैं केवल एक चीज़ दी है मैंने कि केवल जहाँ डिवाइड है उसको कैसे सॉल्व करेंगे डायरेक्टली। तो पंद्रह डिवाइड को मल्टीप्लाई कर देंगे गुणा में, इसको उल्टा कर देंगे तीन बटा चार, इसको उल्टा कर देंगे चार बटा सोलह, चार से चार कट गया। अब ये कुछ कटने वाला मुझे दिख नहीं रहा, तो ये हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस बटे सोलह, ये इसका आंसर। समझ में आ रही मेरी बात भाई? चलिए नेक्स्ट। अब देखिए मैं थोड़ा सा और आगे ले चलता हूँ, क्वेश्चन की तरफ लेके चलता हूँ एक बार। पच्चीस का एक बटा पाँच भाग पाँच, पच्चीस का एक बटा पाँच और भाग पाँच। मैं थोड़ा सा आपको क्लियर कर रहा हूँ, एक क्वेश्चन इसके साइड में और लिख रहा हूँ कि पाँच भाग पच्चीस का एक बटा पाँच। बच्चों मेरी बात को समझना, ये दोनों क्वेश्चन अलग अलग हैं। एक क्वेश्चन तो पच्चीस का एक बटा पाँच भाग पाँच, ये लिखा पाँच भाग पच्चीस का एक बटा पाँच। मैंने दोनों एक साथ क्यों लिखे, ताकि आपको कुछ जो कंसेप्ट है वो समझ में आ जाए, जो मैं आपको क्लियर करना चाह रहा हूँ। वही का वाला कंसेप्ट यहाँ पर आ रहा है। मैंने आपको नियम बताया था बोर्ड मास का कि सबसे पहले तो वी, वी बोले तो इस प्रकार का, इस प्रकार का कहीं आपको इन दोनों क्वेश्चनों में कहीं दिखाई दे रहा है क्या, नहीं दे रहा। उसके बाद में बी, बी बोले तो ब्रैकेट मतलब कोष्टक छोटा मध्यम या बड़ा, ऐसा कहीं दिखाई दे रहा है क्या, नहीं। उसके बाद ऑफ, ऑफ बोले तो का, बात समझ में आ रही है मेरी? ऑफ बोले तो का, ठीक है। अब यहाँ पर ऑफ का मतलब का होता है, का का मतलब मैंने बोला गुणा, क्या बोला? गुणा। अब मेरी बात को आप समझने की कोशिश करना, जिस कॉन्सेप्ट में आपको लेके आ रहा हूं कि साहब मैंने कहा कि का का मतलब गुणा होता है। अब बच्चा यहाँ जो गलती करता है वो क्या करता है उसकी बात कर रहा हूं। आप कहेंगे साहब 25 गुणा एक बटा पाँच, यही तो करूंगा मैं, आप भी यही करेंगे कि साहब का का मतलब गुणा और भाग पाँच, इधर भी कर देता हूं, पाँच भाग पच्चीस का का मतलब गुणा यानी कि एक बटा पाँच, क्लियर। अब अगला जो हम गलती करेंगे वो क्या करेंगे, अगला गलती हम ये करेंगे कि सर आपने बोला कि काका तो हमने ले लिया, काका मतलब गुणा कर दिया। अब आपने कहा कि VBODMAS, उसके बाद में होता है डिवीजन। क्या होता है साहब? डिवीजन। अब आप कहेंगे साहब ये तो गुणा है और ये भाग है। अब ये गुणा है और ये भाग है, तो पहले तो मैं साहब भाग करूंगा, उसके बाद मैं गुणा करूंगा। ऐसे यहां पर यह है कि साहब ये भाग है और ये गुणा है, तो पहले तो मैं भाग करूंगा और उसके बाद गुणा करूंगा। ये होती है हमारी गलती। अब उस गलती से आप सोचिए किस चीज़ में फ़र्क पड़ेगा, किस चीज़ में फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि गलती का भी कई बार क्या होता है, कहीं आपका तुक्का लग जाता है और वो सही आ जाता है, तो आप क्या सोचते हैं कि मैं जो कर रहा हूँ वो सही कर रहा हूँ। तो उसी चीज़ को हमें समझना है। मैं आपको बड़ी बारीकी से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ बात को। अब मैंने कहा कि भाई डी का मतलब डिवीजन, और आपको पहले करना है भाग, उसके बाद मल्टीपल गुणा करना है। तो यदि आप इसमें आप भाग करते हैं तो 25 गुणा एक बटा पाँच, और भाग का मतलब आप गुणा में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा एक बटा पाँच, मतलब एक नीचे माना जाएगा। बात समझ में आ रही है ना मेरी भाई? तो अब आप क्या कहेंगे साहब ये पचम पच्चीस, पच्चीस से पच्चीस कट गया, आंसर आ गया एक। आपने गलत किया, यहां पर गलत किया है। अब क्यों गलत किया उस चीज को आप चर्चा करूंगा, फिर भी आपका आंसर सही आया है। आंसर सही है, क्वेश्चन गलत है। आंसर सही है लेकिन सॉल्यूशन जो आपने किया है वो गलत है, ठीक है। लेकिन यहां कोई उत्तर पर इफेक्ट नहीं आया, मैं आपको बता देता हूं। देखिए अब यहां पर देखेंगे, यहां अब इसके चलो चर्चा बाद में, पहले इसकी पूरी इसकी कर लेता हूं एक बार। यहां मैंने कहा कि सॉल्यूशन तो गलत है, मतलब आपका जो हल करने का तरीका है, ठीक है, वे ऑफ सॉल्यूशन वो गलत है, लेकिन आंसर आपका ठीक है। कहने का जो मेरा मीनिंग वो गलत क्या है उसको समझ लीजिए आप। गलत ये था कि भाई का का मतलब गुणा होता है, वो एक अलग बात है कि का का मतलब गुणा होता है। का का मतलब होता है किसी चीज का पार्ट, कि 25 का पार्ट है कौन सा, वन फिफ्थ। उस 25 के वन फिफ्थ पार्ट में आपको क्या करना है, पांच का भाग लगाना। जैसे मैं कहता हूं मेरी पूंजी के पांचवें हिस्से, मेरी पूंजी मान लो पांच लाख है, उसका पांचवा हिस्सा होगा एक लाख, उसका भी पांचवा हिस्सा मैंने भाई को दे दिया।
मेरी बात समझ पा रहे हैं? तो मेरी पूंजी का पांचवा हिस्सा मतलब हो गया कि वो एक तरीके से उसका हिस्सा है, तो का का मतलब होता गुणा है क्योंकि वो हिस्से में है, डिवाइडेशन है, तो आप यहाँ पर का का मतलब हिस्सा समझ सकते हैं। तो आप इसको इस तरीके से समझिए कि पच्चीस का एक बटा पाँच जो है, इस पूरी संख्या में आपको डिवाइड लगाना है किसका, पाँच का। मेरी बात यहाँ पे इसको ये मत सोचिए गुणा है, यहाँ मीनिंग नहीं करता है कि अपने आप में एक पूरा एक स्टेप है। इस 25 का एक बटा पाँच अपने आप में पूरा मिला के, दोनों मिला के एक ये स्टेप बनता है, एक ये पद बनता है दोनों से मिला के, ठीक है। तो आप इसका जो भी आंसर होगा उसमें आप डिवाइड करेंगे किसका, पाँच का। ये होता है यहाँ पर रूल, यानी कि पहले आपको का को ही हल करना है, चाहे वो आगे भाग हो चाहे गुणा हो, आपको पहले हल का को करना है, ठीक है। तो का का मतलब यहाँ पर हमने गुणा लिख के इसको हल कर लिया, पचम पच्चीस, अब पाँच गुणा एक कितना हमारा पाँच। अब आप भाग लगाएंगे पाँच का, आंसर आ जाएगा पाँच बटा पाँच बोले तो एक, और ये इसका आंसर भी सही है और इसका सॉल्यूशन करने का तरीका भी सही है। यानी कि पहले आप इसको हल करेंगे पच्चीस का एक बटा पाँच, ये आंसर आएगा आपका पाँच पचम पच्चीस, उसमें भाग लगाएंगे किसका, पाँच का, आंसर आएगा एक। अब ये सॉल्यूशन का तरीका भी सही है और उत्तर भी सही है। अब आप इधर इसको देख लेते हैं, मैं बहुत बारीकी से समझा रहा हूं भाई, कोई दिक्कत हो मुझे बताना, फिर भी कोई दिक्कत नहीं आ रही है। अब यहां देख लीजिए आप, मैंने यहां पे कहा कि भाई पांच भाग पच्चीस का एक बटा पांच। अब यहां पे भी वही सीन है, सेम टू सेम, इसको आपको अलग से सॉल्व करना है, ये अपने आप में एक स्टेप है, और उसका जो भी आंसर आएगा उसका भाग लगाना है किसमें, पांच में। बात समझ रहे हैं ना? तो आप हल करेंगे पचम पच्चीस, ये कितना आंसर बना पाँच, और पाँच में ही भाग लगाएंगे किसका, पाँच का, आंसर आएगा इसका एक। ठीक है भाई, पाँच भाग पच्चीस का एक बटा पाँच, पच्चीस का एक बटा पाँच, क्यों पहले किसको सॉल्व करना पड़ता है, का को, तो पच्चीस गुणा एक बटा पाँच पचम पच्चीस, पाँच में पाँच का भाग लगाया एक। अब जो गलती आपने इधर वाले में करी थी, अगर ये गलती आपने यहां कर दी तो आपका पूरा आंसर गलत होगा। कैसे, पांच भाग पच्चीस का की जगह आपने गुणा लिखा और आपने कहा कि सब पहले तो मैं भाग को हल करूंगा, तो आप करेंगे पांच में पच्चीस का भाग लगाएंगे और गुणा करेंगे एक बटा पाँच, और अगर पाँच में पच्चीस का भाग लगाए तो ये बन जाएगा एक बटा पाँच, और एक बटा पाँच इंटू एक बटा जब पाँच करूँ तो आंसर हो जाएगा एक बटा पच्चीस, जो कि क्या हो गया वो गलत हो गया। क्या हो गया भाई, गलत हो गया। मेरी बात समझ रहे हैं कि अगर का हो और उसके साथ में अगर कोई भी सिंबल हो, भाग गुणा एक्स वाई जेड कुछ भी प्लस माइनस, आपको पहले का का वाला सॉल्यूशन करना है। विशेष बात समझ में आई होगी। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर पूरी गणित आपका टिका हुआ है। क्लियर है? चलिए अब आगे चलता हूँ थोड़ा सा मैं।
नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है वो हम ले लेते हैं कि भाई five into ten minus eight minus दस का ये बार, ये क्वेश्चन हमें हल करना है, ठीक है। Five ten minus eight minus ten का बार। और एक क्वेश्चन मैं यहाँ पर अभी दूसरा लूंगा, चलिए इसका हल करते हैं। मैंने सबसे पहले आपको बोला कि सबसे पहले आप हल करेंगे, किसको हल करेंगे? जो आपका वेन्यूकुलम है, यानी कि ये वी है, क्या है ये वी, ये just as a bracket work करेगा। कैसे काम करेगा? Just as a bracket work करेगा, ये ब्रैकेट की तरह ही कार्य करेगा। <clears throat> तो पहले आप इसके नीचे कुछ भी है, चाहे वो गुणा है, चाहे वो भाग है, चाहे वो जोड़ है, चाहे वो घटा है, चाहे वो और कोई प्रक्रिया आपकी एक साथ दो तीन, चाहे वो तीन चार मिला के हो रही है, गुणा भाग जोड़ बाकी सारी हो रही है इसके नीचे, तो उन सभी प्रक्रियाओं को आप पहले करेंगे, यानी कि जो भी इस प्रकार की आपका ब्रैकेट है उसके नीचे जो संख्या है उनको पहले हल करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ हल करने के लिए इस तरीके से दस, अब ये आप सोच सकते हैं कि सब आठ में से दस गया, आप इसको भूल जाइए कि सब माइनस का आठ, कुछ बच्चे क्या गलती करते हैं, माइनस का आठ और माइनस का दस ऐसे कर देते हैं, वो गड़बड़ हो जाएगा पूरा, क्योंकि पहले हमें तो फिर मिस्टेक होगा ना पूरा, ठीक है। तो इस तरीके से नहीं करना, इसका मतलब होता है पहले इसको सॉल्व करना। तो हम क्या करेंगे, दस में से घटाएंगे, किसको घटाएंगे, जो आठ में से दस घटाने पर जो बच रहा है, आठ में से जो दस घटाने पर जो बच रहा है वो क्या बच रहा है, माइनस का दो बच रहा है। तो आप दस में से घटाएंगे, क्या घटाएंगे, माइनस का दो घटाएंगे, और जब माइनस में से माइनस का दो घटाऊंगा, इस, आप इसको ऐसा समझ सकते हैं, इसका मतलब तो ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, समझ गए मेरी बात को। तो ये हो जाएगा टेन प्लस टू, तो ये हो जाएगा पाँच इंटू दस और दो बारह, ये हो जाएगा बारह पंजो साठ, इसका आंसर। क्लियर है, बात समझ में आ रही है अच्छे तरीके से भाई। चलिए अब बात करता हूं आगे की थोड़ा सा। अगर मैं जस्ट इसको चेंज कर देता हूं, देखो थोड़ी सी चीज में चेंज हो जाएगा। इसको करता हूं दस माइनस दस, अब आपका जस्ट आंसर चेंज हो जाएगा कि साहब ये पाँच दस, ये दस में साठ का कितना बचा भैया, ऐसे घटा के देख लो ना, दिक्कत है, कितना बच गया दो, किसका बचा, प्लस का, तो ये प्लस का दो मतलब माइनस में से घटेगा प्लस का दो, तो कितना हो गया पाँच इंटू दस माइनस दो, ये तो इंटू माना जाएगा ना ब्रैकेट, दस में दो का कितना बचा आठ, क्यों, क्योंकि बाद इसके बाद इस ब्रैकेट की बारी आएगी ना, तो दस में दो का कितना बचा आठ, पाँच आठ चालीस, ये इसका सही आंसर। क्लियर है भाई, चेंज हो गया ना, अभी थोड़ी देर पहले साठ आ रहा था, कितना हो गया चालीस हो गया। क्लियर है। चलिए मैं बहुत आपको छोटे छोटे पॉइंट को लेकर चलूँ, उसका बड़े क्वेश्चन हम लेंगे, इसमें जो भी आएँगे मिक्सिंग वाले भी लेंगे। मैं पहले आपके जितने भी कंसेप्ट हैं उनको क्लियर कर लेता हूँ एक बार कि कहाँ कहाँ आपको इश्यू आता है, कहाँ कहाँ प्रॉब्लम आती है। अब मैं बात करता हूँ, एक ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछ लेता हूँ, दो इंटू सात माइनस चार, सॉरी सात माइनस चार माइनस तीन, इसके ऊपर ये ये वाला ब्रैकेट, और आपको इसका आंसर बताना है, और एक आंसर आपको इसका बताना है, दो इंटू सात माइनस तीन माइनस, सॉरी ये हो जाएगा चार प्लस तीन, इस तरीके से। कोई इशू तो दिक्कत थोड़ी है, ठीक है। दो इंटू सात माइनस चार माइनस तीन का बार, दो इंटू सात माइनस चार प्लस तीन का बार। अब मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इसका आंसर मुझे फटाफट जितना हो सकता है स्पीड से आप इसका आंसर देंगे। कोई दिक्कत? आप आंसर दीजिए फटाफट इसका, जो भी आप दे सकते हैं जितना आपको समझ में आ रहा है। हाँ भाई, कोई तो बच्चा इसका, अरे इसमें आंसर देने में कहाँ तकलीफ आ रही है? चार में से तीन गया तो कितना बचा? एक। पहले इसको हल करेंगे, एक को घटाएँ किसमें से? सात में से, कितना हो गया? छह। छह को दो से मल्टीप्लाई किया, कितना हो गया? बारह। इसका आंसर हो गया। भाई समझ में आ रहा है ना? यहाँ क्या होगा, चार में तीन को जोड़ दूँगा, कितना हो जाएगा? सात। ठीक है, सात को घटाऊँगा किसमें से? सात में से, तो कितना हो जाएगा? जीरो। अब जीरो के बाहर अगर गुणा में दो है, जीरो किसी संख्या से गुणा करो, उसका आंसर जीरो आएगा। बात समझ में आ रही है भाई, नहीं आ रही है? कोई दिक्कत? अब मैं आपको थोड़ा सा और लेके चलता हूँ एक अच्छे क्वेश्चन की तरफ, थोड़ा सा ठीक ठाक क्वेश्चन है, इस तरीके का थोड़ा सा क्वेश्चन है बढ़िया वाला। ठीक है, ये क्वेश्चन हमारा है वन प्लस सिक्स का बार, इसमें सारा रूल लग जाएँगे आपके लगभग जो है चौदह divide by seven divide by two plus five into two का square plus two plus two divide by under root sixteen. इसका आंसर आप बता दीजिए मुझे फटाफट, ट्राई करिए, ट्राई करिए फटाफट से इसका आंसर निकालने की। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ।
हाँ दीपक राय, यहाँ आपने आंसर चालीस बताया, very good. Deepak Rai zero, very good. Deepak Rai बहुत अच्छा। लेकिन सबसे बड़ा दुख इस बात का हो रहा है कि मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, इतनी ईमानदारी से पढ़ा रहा हूँ, और उसके बाद भी चार लोग लाइव हैं। ठीक है, तो ये थोड़ा सा दिक्कत है कि आप लोग जो है ना इंटरेस्ट ले नहीं रहे हैं। जो चीज़ आपको निःशुल्क मिल रही है ना, आप उस चीज़ का महत्व नहीं समझ पा रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। हालांकि मैं बहुत परेशानियों से बहुत ही जुगाड़ बैठा के जैसे व्यवस्था करके मैंने आपको लाइव क्लास लेने की आपकी कोशिश करी है और आप उसका इम्पोर्टेंट नहीं समझ पा रहे हैं। देखिए प्रॉब्लम तो हो सकता है, प्रॉब्लम का मतलब है कि जैसे हमारे पास मन का जुगाड़ है, लेकिन हम फिर भी इतना अच्छा तरीके से कोशिश कर रहे हैं। बताया किसने इसका आंसर? कोई दे पाया इसका आंसर अभी तक? चलिए मैं ही बता देता हूँ फटाफट से। देखो सबसे पहले जो हमारा टारगेट था वो मैंने कहा कि इस प्रकार के ब्रैकेट को हल करना। तो ये किस प्रकार का ब्रैकेट है? इस तरीके का, और इसके ऊपर भी ऐसा है, डबल डबल ब्रैकेट लग रहे हैं कि ऐसा भी और ऐसा भी। तो इससे कोई इशू वाली बात नहीं है कि चाहे दोनों हो चाहे एक ब्रैकेट हो, उससे आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ठीक है, आपको ब्रैकेट एक ही समझ के काम करना है। आप तो इतना समझ लीजिए कि साहब मुझे पहले हल ये करना है, तो एक और छः कितना हो गया? सात। इसको ऐसा कर दीजिए, हो गया सात। अब मैं साथ साथ हल कर रहा हूँ, एक और छः सात। अब इसको मैं चाहे तो इस ब्रैकेट के अंदर बंद कर देता हूँ। अगर इधर इसकी बात करता हूँ तो ये होगा चौदह भाग सात भाग दो। जैसा मैंने कहा कि लगातार भाग है तो चौदह गुणा एक बटा सात गुणा एक बटा दो, ये ऐसे होगा। तो ये सात दूनी चौदह से चौदह कट गया, इस पूरे का आंसर आ गया एक। चलिए अब बात करता हूँ यहाँ, यहाँ मुझे इस ब्रैकेट के अंदर हल करना है तो पाँच गुणा दो का स्क्वायर मतलब दो दूनी चार, पहले दो को दो का वर्ग करना है, दो दूनी चार, क्योंकि दो का वर्ग का मतलब भी दो गुणा दो होता है, तो दो दूनी चार, चार पंजो बीस, ये तो होगा पहले गुणा, क्योंकि छोटे ब्रैकेट के अंदर भी पहले गुणा करेंगे उसके बाद जोड़ करेंगे, तो गुणा करेंगे दो का वर्ग चार, चार पंजो बीस, बीस और दो बाईस, फिर ये हो जाएगा दो बटा, ये तो आप खोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर अगला कोई दूसरा ब्रैकेट ऐसा है ही नहीं, अंडर रूट सोलह का मतलब होता है चार, मतलब ये इस तरीके का ब्रैकेट है, दो एकम दो, दो दूनी चार, एक बटा दो। यहाँ तक बात समझ में आ रही है।
अब यहाँ देखेंगे कि साहब ये सात था और ये गुणा में एक है, तो मैं क्यों ना ये सात गुणा एक मिला क्या होगा, एक होगा, तो इस पूरे का मामला मैं एक कर सकता हूँ। यहाँ से यहाँ तक का मामला कितना हो जाएगा, ये एक, क्योंकि सात ये तो होगा आपका कितना एक, और एक को किससे बीच में गुणा माना जाएगा, जब कोई सिंबल नहीं है तो दो ब्रैकेट के बीच में, ठीक है। तो ये एक सात गुणा एक कितना हो गया, सॉरी ये सात था ना हमारा, सॉरी सॉरी, ठीक है, ये एक तो हमारा ये बना था, तो ये टोटल कितना होगा, ये सात है, सेवन एक कर छः सात, और ये कितना बना था हमारा सात दून चौदह एक, तो सात गुणा एक, ये बीच में गुणा माना जाएगा, तो कितना हो गया ये सात। अब हम बात करते हैं इधर के स्टेप की, यहाँ हमारा हो गया सात प्लस, अब इसमें देखो बीच में चिन्ह प्लस का है और यहाँ बीच में अगर आप इसको हल भी करते हैं तो कर सकते हैं बाईस प्लस एक बटा दो, इसको आप अलग हल कर सकते हैं, बाईस प्लस एक बटा दो मतलब साढ़े बाईस हो गया, साढ़े बाईस का मतलब हो गया, आप सीधा हल कर लीजिए या तो लघुत्तम लो सीधा हल कर लो। देखो ध्यान रखना मेरी बात की, एक चीज छोटी चीज़ बता रहा हूँ मैं, एक सही एक बटा दो का मतलब वही होता है जो एक प्लस एक बटा दो होता है। हालांकि मैं आगे और क्लियर कर दूँ उन चीज़ों को, ये छोटी छोटी बातें बेसिक। एक सही एक बटा दो या पाँच सही तीन बटा चार का मतलब भी वही होगा जो पाँच प्लस तीन बटा चार का मतलब होता है। अब हम इसको कैसे हल करते हैं कि सब चार पंजो बीस और तीन तेईस, तो हम सीधा यहाँ भी ऐसा कर सकते हैं, बाईस दूनी चौवालीस और एक पैंतालीस, तो ये हो जाएगा सात प्लस पैंतालीस बटा दो। अब इसको आप आगे सॉल्व कर लीजिए, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे बताना, अब इसमें आंसर क्या आएगा, ठीक है भाई। तो ये होगा सात प्लस पैंतालीस बटा दो, या सीधा हम कह सकते हैं कि साढ़े बाईस और सात कितना होगा, साढ़े उनतीस, उनतीस पॉइंट पाँच, ठीक है। फिर भी कोई अगर गलती ना करो देख लेना, चेक कर लेना, एक कर छः सात, चौदह भाग सात भाग दो, यानी कि चौदह गुणा एक बटा सात गुणा एक बटा दो, सात दूनी चौदह कट गया, सात गुणा एक कितना हो गया सात, ये होगा दो दूनी चार, चार पंजो बीस, ठीक है, बीस और दो बाईस प्लस दो बटा अंडर रूट सोलह कितना होता है चार, तो दो एकम दो, दो दूनी चार, ठीक है, बीच में हमारा प्लस का चिन्ह है ये, तो आंसर हो गया हमारा साढ़े बाईस और ये सात कितना हो गया मतलब साढ़े उनतीस। क्लियर है भाई ये चीज़। चलिए और मैं आगे क्वेश्चन और सॉल्व करा देता हूँ एक। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए आप, ये आपका जो भी क्वेश्चन नंबर था 8.7 माइनस, ये सर शुरू में नेटवर्क की प्रॉब्लम की वजह से कुछ हुआ था ऐसा मुझे ऐसा लग रहा है, सेटिंग की प्रॉब्लम नहीं है, नेटवर्क की प्रॉब्लम है शायद ना, कि नेटवर्क कोई छोड़ जाता है माइनस, ऐसा ही लग रहा है, नहीं तब तक तो छोड़ जाए दोबारा कोई अगर इशू ऐसा होता तो। Six point five minus five point four minus चार पॉइंट तीन माइनस दो, इसके ऊपर होगा हमारा ये बार, ठीक है, इस वाला ब्रैकेट और ये छोटा ब्रैकेट, फिर ये मझला ब्रैकेट और फिर ये बड़ा ब्रैकेट, इस तरीके से ये ब्रैकेट्स हैं, ठीक है। चलो भाई अभी देखते हैं इसको सॉल्यूशन का तरीका। आठ point seven minus seven point six minus six point five minus five point four minus four point three minus two के बाद अब इसको हल करते हैं भाई। वही बोडमास का नियम। सबसे पहले अब इसमें देखो लगभग लगभग सारी चीजें हैं, इसमें भाग गुणा नहीं है। तो सबसे पहले हम इसको हल करेंगे भाई बच्चों। देखिए एक स्टेप समझाओ बिल्कुल मैं इसको क्लियर कट। 8.7 माइनस बड़ा ब्रैकेट 7.6 माइनस मझला ब्रैकेट 6.5 माइनस 5.4 माइनस। सबसे पहले मैं ये हल करूँगा, 4.3 में से 2 घटाऊँगा, तो नॉर्मल से है 4.3 में से 2 गया तो कितना बचा भाई, 2.3 बचा ना, क्यों 2.3 और 2, दो पर चार पॉइंट तीन तो इसमें से घट गया 2.3 बच गया, ये माइनस हो ही गया, ये लो। अब बारी आते साहब किस ब्रैकेट को हल करने की, इस वाले को हल करने की। मैं हालाँकि एक ही स्टेप में कर सकता हूँ वहाँ पर बैठा बैठा, लेकिन आपको थोड़ा समझा रहा हूँ। Eight point seven minus seven point six minus six point five minus. अब हम हल करेंगे इस वाले ब्रैकेट को। 5.4 में से 2.3 को घटाओ, 5 में से 2 गया तो 3 और पॉइंट चार में से पॉइंट तीन गया तो पॉइंट एक, यानी कि ये हो जाएगा 3.1, ठीक है। 5 में से 2 गया 3 और ये पॉइंट एक, ये वाला भी हल हो गया। अब किसकी बारी है, मजले की। 8.7 minus 7.6 minus 6.5 में से 3.1 घटाओ। आपको नहीं भी दिक्कत है तो यहाँ कटाई देख सकते हैं, six point minus three point one, पाँच में से एक गया चार, छः में तीन गया तीन, तीन पॉइंट चार, तो ये होगा तीन पॉइंट चार। क्लियर है। मजला भी होगा, कौन सा बचा, बड़ा। अब seven point six minus three point four घटाएँगे, ठीक है।
Eight point seven minus seven point six में से three point four, seven point six minus three point four, ये हो गया दो और ये हो गया चार, कितना हो गया भाई? चार पॉइंट दो। क्लियर है? अब सीधा आप एट पॉइंट सेवन में से चार पॉइंट दो घटाएंगे, सात में से दो गया तो पाँच, आठ में से चार गया तो चार, आंसर होगा चार पॉइंट पाँच। ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। चलिए
आठ पॉइंट पाँच दे रहे दीपक आंसर।
दीपक बहुत अच्छा, दीपक आप लगाते रहिए जोर, ऐसे मेहनत करते जाएंगे तो आप सफल हो जाएंगे बढ़िया तरीके से, बहुत अच्छी कोशिश है। अब देख, अब एक क्वेश्चन मैं आपको मेरी तरफ से लिख के दे रहा हूं, आप इसको सॉल्व करेंगे थोड़ा सा। पच्चीस का एक बटा पाँच मजला ब्रैकेट एक सौ पच्चीस का एक बटा पच्चीस भाग पाँच छोटा ब्रैकेट सत्ताईस भाग नौ इंटू तीन माइनस छः माइनस पाँच प्लस दो। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे और मैं इसका सॉल्यूशन भी एक बार आपको मैं कल करवाऊंगा। आप इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में आज आप इसका सॉल्यूशन निकाल के कमेंट बॉक्स में इसका डाल दीजिए, ठीक है। आज डाल दो, कल डाल दो, मतलब कल दस बजे तक आप कभी भी इस चीज़ को डाल सकते हैं। इसका आंसर जो है, मैं इसका आंसर जब डाल देंगे उसके बाद कल मैं आपको एक बार दोबारा से इसको सॉल्व करवा दूंगा या इसका मैं डायरेक्टली आपको आंसर बता दूंगा, जैसा आप कहेंगे वैसा कर देंगे, ठीक है। इसका आंसर आप करेंगे। एक क्वेश्चन और मैं आपको बता देता हूँ, ये आपको थोड़ा सा एज ए होमवर्क इसको ट्रीट करना है, ठीक है। अट्ठाईस का एक बटा सात गुणा चार ठीक है, अट्ठाईस का एक बटा सात इंटू फोर बड़ा bracket three minus five divide by five minus मजला six minus three plus seven plus twenty five का वन फिफ्थ इंटू थ्री का वेनिकुलम मजला और बड़ा बराबर क्वेश्चन मार्क आपको इसका भी आंसर बताना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपके दो क्वेश्चन हैं, इनके आपको आंसर कमेंट बॉक्स में डालना है और एक क्वेश्चन मैं आपको भी यहाँ पर और सॉल्व करवा देता हूँ। उसके बाद अगला जो वीडियो आएगा वो हमारा एक तो इनका सॉल्यूशन, ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा कल का जो लाइव क्लासेज लगेगा, और ध्यान रखना हम जल्दी ही, यदि आप लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया, यदि आप लोगों ने रुचि दिखाई, आप लोगों ने इसको शेयर किया, अधिक से अधिक लोग इसको अगर इसको लाइव अगर देखना शुरू करते हैं, अगर उनको इंटरेस्ट आता है, क्योंकि भाई देखो कोई भी टीचर हो वो जब भी जाके अच्छा काम करता है, टीचर हो चाहे कोई वक्ता हो, जब उसको सुनने वाले लोग होते हैं, अगर उसको सुनेंगे नहीं, देखेंगे नहीं, तो उसका क्या मोटिवेशन डाउन हो जाता है। तो मैं आपको सीधी सी बात कर रहा हूँ कि आप लोग जो है वो पहले इस चीज़ को अच्छे से देखें और समझें, और जो भी आपको कमियां नज़र आ रही हैं या बोलने की या आवाज़ की, ठीक है, क्योंकि देखो ऑनलाइन के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कई बार क्या है कि वो आ, या तो आपके पास सही प्रॉपर वॉइस नहीं आती, या प्रॉपर वीडियो नहीं आती, या बीच में अटक जाती है, बीच में कोई और प्रॉब्लम हो जाती है, या फिर हम कई बार क्या क्योंकि बातों को सही ढंग से आपके सामने रिप्रेजेंट नहीं कर पाते, क्योंकि दिक्कतें बहुत आती है जब सामने प्रॉब्लम, जब कैमरे में प्रॉब्लम आती है, आदमी सामने वाले को प्रॉब्लम आ जाती है। तो ऐसे केस में यदि आप उन प्रॉब्लम्स को मुझे यहाँ पे कमेंट में बता देंगे तो मैं क्या करूँगा, उन एक सारी चीज कमियों को मैं सॉर्ट आउट करूँगा, प्लस में मेरा मोटिवेशन अगर आप इंक्रीज करेंगे तो मैं वीडियो और आपको अच्छे से मैथ के साथ साथ आपकी क्लासेज जो है वो रीजनिंग की शुरू करूँगा अभी, उसके अलावा जीके क्लासेज भी स्टार्ट करूँगा within one week. Within one week आपकी रीजनिंग की और जीके क्लासेज भी शुरू हो जाएंगी, मतलब एक हफ्ते के अंदर अंदर। बस शर्त है कि आप जितना हो सकता है वीडियो को वहाँ पे आगे से आगे शेयर कर दीजिए, जितने भी ग्रुप है सब जगह भेज दीजिए और सभी जगह आप इसको बता दीजिए, और अपना यूट्यूब चैनल है उसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, ताकि वहाँ से आप लोगों को वीडियो मिलती रहे और यूट्यूब पर फिर हम लाइव क्लासेस चला सकें। ठीक है, चलिए <coughs> इसको मैं रब कर देता हूँ एक बार।
अब एक क्वेश्चन मैं आपको और लास्ट में बता देता हूँ। छत्तीस का एक बटा छः भाग छः छोटा ब्रैकेट, ये मैं आपको यहीं हल करा देता हूँ। अब देखिए आप बात को समझना, ये क्वेश्चन लास्ट है आपका आज का, उसके बाद में मैं कल आपका क्लासेस शुरू करूंगा। यहाँ से आगे का जो है, मैंने सबसे पहले आपसे कहा कि वेनिकुलम को हल करना है। अब एक समस्या यहाँ पर आपके सामने आएगी साहब यहाँ इन दोनों के बीच में कोई सिंबल नहीं है। कोई बात नहीं है, आप घबराइए मत, कोई सिंबल नहीं तो क्या फर्क पड़ रहा है। अरे अगर ऐसा हो और अंदर ऐसा अंदर में ब्रैकेट में कोई संख्या हो तो आप इसको यहाँ क्या मानते हैं, मल्टीप्लाई मानते हैं ना, तो यहाँ भी इसको आप मल्टीप्लाई मान लो ना, क्या समस्या आ रही है। मल्टीप्लाई मानना नहीं है, अगर ऐसा ब्रैकेट है, कैसा भी ब्रैकेट हो, अगर बीच में ऐसा कोई सिंबल नहीं है तो गुणा ही माना जाएगा। चलिए, तो छत्तीस का एक बटा छः भाग छः पाँच माइनस तीन प्लस दो भाग दो। सबसे पहले मैंने आपसे कहा स्टेप इसको हल करने का, पाँच में से तीन गया तो दो, और ये गुणा की तरह ट्रीट होगा। बात समझ में आई। अब बारी किसकी आएगी, सबसे पहले कहना मैंने बी, बी के बाद बी, बी के अंदर ब्रैकेट, ब्रैकेट के अंदर कौन सा छोटा वाला, अब इसको हल करेंगे। इसमें हल करते वक्त यहाँ देखेंगे कि इसमें कौन कौन से चिन्ह है, माइनस का, प्लस का, भाग का और गुणा का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप कौन सा सिंबल हल करेंगे भाई, सबसे पहले भाग का हल करेंगे, उसके बाद गुणा का, क्योंकि बी के बाद में ओ होता है, ओ का मतलब क्या होता है ब्रैकेट, उसके बाद क्या होता है ऑफ। अभी ब्रैकेट ही सॉल्व नहीं हुआ, उसके बाद ओ की बारी आएगी, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, ब्रैकेट के अंदर कौन कौन से सिंबल हैं, भाग, गुणा और प्लस, और इनके अंदर हम सबसे पहले हल किसको करते हैं, भाग को, फिर हल करते हैं किसको, गुणा को, फिर हल करते हैं प्लस को, फिर हल करते हैं माइनस को। तो सबसे पहले भाग हल करेंगे, दो में दो का भाग लगाएंगे तो कितना होगा, दो में दो का भाग गया तो कितना बचा भाई, एक हुआ इसका आंसर। कितना हुआ इसकी जगह, एक हुआ। तो एक को किससे गुणा करेंगे, दो से, क्योंकि उसके बाद गुणा करते हैं, तो एक गुणा दो किया तो कितना बचा, दो बचा, ठीक है। तो ये हो जाएगा पाँच माइनस तीन, और ये कितना हुआ भाई, एक गुणा दो कितना हुआ, प्लस का दो। अब इसको और हल करना, हल नहीं हुआ अभी। अब ये हुआ, ये पाँच प्लस का मान लीजिए इसका कोई सिंबल नहीं कि ब्रैकेट के अंदर संख्या है, तो पाँच प्लस दो कितना होगा, सात, सात में तीन का कितना बचा भाई, चार। अब ये हो जाएगा छत्तीस का एक बटा छः भाग छः। अब यहाँ क्या मानूँगा आपको मैं? गुणा मानूँगा। गुणा क्या? पाँच और दो सात में तीन का कितना हो गया? चार। क्लियर। अब यहाँ पर बात आती है पहले का को हल करना है। ब्रैकेट खुल चुका, अब किसको हल करना है? का को। का की जगह भी गुणा है, लेकिन ध्यान रखना पहले आप इस वाले गुणा को नहीं करेंगे, पहले किसको करेंगे, नहीं तो आंसर गलत हो जाएगा। मैंने पहले बताया का को पहले हल करना है। छत्तीस का एक बटा छः, यानी कि छत्तीस को करेंगे तो वो एक बटा छः, लेकिन छः छः छत्तीस, इसकी जगह क्या लिखूंगा मैं? छः divide by six into four. फिर आप क्या करेंगे, छः में भाग लगाएंगे छः का कितना हो जाएगा? एक, एक को गुणा करेंगे चार से, आंसर हो जाएगा चार। ठीक है भाई, मेरी बात समझ में आ गई। चलिए धन्यवाद बहुत बहुत, आज के लिए इतना ही काफ़ी। कल फिर मिलते हैं जोश के साथ में, और धन्यवाद एक बार बहुत बहुत।